नमस्कार, आप सभी का स्वागत है bhagyam में। मैं हूं पंडित चंद्रशेखर शर्मा। दर्शकों, सबसे पहले हम बात करते हैं आज के दिन के पंचांग की। आज दिनांक है 10 सितंबर सन 2023, विक्रम संवत 2080 चल रहा है। भाद्रपद मास है, कृष्ण पक्ष है, वर्षा ऋतु है, तिथि आज की एकादशी है और आज का वार है रविवार। आज के नक्षत्र की बात करें तो पुनर्वसु नक्षत्र शाम पांच बज के सात मिनट तक है, आगे फिर पुष्य नक्षत्र आ जाएगा। योग वरियान है रात्रि ग्यारह बज के अट्ठारह मिनट तक, आगे परिग योग है। तो योग की दृष्टि से आज का दिन मिले जुले प्रभाव वाला है। करण बलव है रात्रि बज के तीस मिनट तक, आगे कौलव करण रहेगा। सूर्योदय का समय दर्शकों सुबह छह बज के नौ मिनट का था और सूर्यास्त का समय शाम छह बज के सैंतीस मिनट का है। आज का राहु काल दोपहर बाद साढ़े चार बजे से लेकर शाम छह बजे के बीच रहेगा। इसे पूरी तरीके से टाल दीजिएगा क्योंकि इसमें कोई शुभ कार्य नहीं करने चाहिए और लंबी यात्रा पे नहीं निकलना चाहिए। अभिजीत मुहूर्त आज ग्यारह बज के अट्ठावन मिनट से लेकर दोपहर बारह बज के अड़तालीस मिनट के बीच में है। में दो बार दुष्ट मुहूर्त भी रहेंगे, ध्यान से समझिएगा, सूझबूझ से टाल दीजिएगा। यह है दोपहर बाद चार बज के सत्तावन मिनट और शाम पांच चालीस मिनट। आज का दिशा शूल दर्शकों पश्चिम दिशा में है, तो पहले कोशिश तो ये करें कि पश्चिम दिशा की यात्रा को आप टाल दें, लेकिन अगर जाना बहुत जरूरी है तो फिर इसका परिहार करके निकलें। परिहार इस प्रकार होगा कि पश्चिम की ओर मुख कीजिए और थोड़ा सा घी दलिया या पान खाकर पहले पांच कदम पीछे चलिए। और जब यह प्रक्रिया आप करें तो अपने हृदय में अपने इष्ट या भगवान श्री राम की उपस्थिति जान को प्रणाम करें, प्रार्थना करें, फिर इस दिशा की यात्रा करें तो दिशाशूल भी नहीं लगेगा, कार्य सिद्ध होगा, यात्रा सुरक्षित रहेगी। आज का शुभ समय यानी आज के दिन का सदुपयोग करने का जो समय है वो है सुबह आठ बजे से लेकर दोपहर बारह बज के बीस मिनट तक, दो बजे से लेकर तीन बज के तीस मिनट तक और फिर शाम छह बज के चालीस मिनट से लेकर रात्रि दस बजे तक। ये तीनों कालखंड बाकी सारे दिन की अपेक्षा बहुत ही अच्छे योग कारक शुभ हैं, तो अच्छे अच्छे एफर्ट्स करने हैं, तो इन समय का ध्यान रखते हुए कीजिए, सफलता के चांसेस ज्यादा मिलेंगे। आज की चंद्र राशि दर्शकों मिथुन है, सुबह दस बज के पच्चीस मिनट तक, आगे चंद्रमा अपनी स्वयं राशि यानी कर्क राशि में प्रवेश कर जाएंगे, जिससे आज का ये दिन सभी बारह राशियों के लिए कुछ इस प्रकार रहने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। मेष राशि वाले आज बहुत ज्यादा सोच विचार में अपना दिन निकालेंगे। वृष राशि वाले आज अपने भाई बहनों से पाएंगे जबरदस्त सपोर्ट सिस्टम। मिथुन राशि वालों को बड़ा धन लाभ संभव है और कर्क राशि लेकिन भावुकता उन पर हावी हो सकती है, यानी इमोशनल आप ज्यादा हो सकते हैं। सिंह राशि वाले किसी बड़े नुकसान, कन्या राशि वालों को होगा बड़ा आर्थिक लाभ, मन रहेगा प्रसन्न। तुला राशि वाले जो लोग राजनीति या समाज के लिए है, कोई उपलब्धि हासिल हो सकती है। वृश्चिक राशि वाले भाग्य से पाएंगे पूरा समर्थन, अपनी माता का आशीर्वाद, कोई बड़ा कदम उठाएं या बड़ा काम करें, सफलता उसमें मिल सकती है। धनु राशि वाले स्वास्थ्य से रहेंगे परेशान।
हो सकती है। मकर राशि वाले जो अविवाहित हैं उनको मिल सकता है अनुकूल विवाह का प्रस्ताव। उनका पढ़ाई में मन और ज्यादा लगेगा, चित्त उनका स्थिर होगा, अच्छे से उनकी याद करने की हैं और जीवन में सफल बना देते हैं। अंत में करेंगे आज के दिन की ज्योतिष मंत्रणा और समाधान। पापान निवार्यति योजयते हिताय गुह्यम निगुहति गुणान प्रकटीकरोति। आपद गए, आपत्ति आने पर छोड़ता नहीं है और समय आने पर यानी जब जब कोई आवश्यकता आए तो जो उसके उसके गुण प्रकट करे, यानी सबके सामने उसके गुणों पर चर्चा करे, अवगुणों को छिपाए। देत लेत मन संक न धरई नेहा श्रुति कहे संत मित्र गुण एहा। इसका अर्थ यह है कि सामान्य काल में तो आपसे प्रेम करे ही, लेकिन जब विपत्ति आ जाए, मित्र यानी श्रेष्ठ मित्र, साधु मित्र के लक्षण ये हैं। तो ये लक्षण आज के ज्ञान चर्चा के सार में से आप उतारें अपने जीवन में और ऐसे ही मित्र बनाइए तो देखिए जीवन बहुत ही सुंदर हो सकता है। तो दर्शकों, आप करते हैं चर्चा उन विशिष्ट उपायों पर जो आपकी सभी प्रकार की समस्याओं के सरल समाधान कर देते हैं और जिन्हें करके आप सफलता की ओर दृढ़ता से तेज गति से अग्रसर होते हैं। सबसे पहले बात करते हैं उनकी जिनका जन्मदिन है। तो जिन जिन का जन्मदिन है, आप सभी लोग आज भगवान सूर्य को लाल पुष्प, कुमकुम, गुड़ मिले हुए जल से अर्घ दें। 27 पाठ सूर्य शतनाम के करें और फिर सवा पांच किलो दलिया, सवा किलो गुड़ गौ माता को और नंदी जी को इनको खिलाएं। साथ ही आज भगवान श्री कृष्ण के निमित्त आप मोर पंख की 27 पंखों की बना हुआ एक पंखा उन्हें अर्पित करें तो आने वाला वर्ष आपका बहुत सुंदर और योगकारक हो सकता है। ऐसे दर्शकों, जब भी आपको लगे कि आपके बनते बनते कार्य अटक रहे हैं और हर बार असफलता हाथ लग रही है और आपके मनोबल को पूरी तरीके से तोड़ रही हो, तो सीधे पहुंचिए भोलेनाथ के पास। शिवलिंग पर चंदन का इत्र, भगवती पर गुड़हल के 11 पुष्प अर्पित करके इस विशेष मंत्र की 11 माला वहीं मंदिर में बैठकर आप करें। फिर देखें कैसे जीवन में चमत्कार होता है। मंत्र इस प्रकार है: ओम हर त्रिपुर हर भवानी बाला राजा मोहिनी प्रजा मोहिनी सर्वशत्रु विध्वंसनी मम चिंतित फलम देहि देहि भुवनेश्वरी स्वाहा। मंत्र को फिर से समझते हैं। ओम हर त्रिपुर हर भवानी बाला राजा मोहिनी प्रजा मोहिनी सर्वशत्रु विध्वंसनी मम चिंतित फलम देहि देहि भुवनेश्वरी स्वाहा। पूजा के अंत में भगवती पे अर्पित किए हुए जो गुड़हल के पुष्प हैं उनमें से एक पुष्प को भगवान शिवजी पे लगे हुए इत्र से सुगंधित कर लीजिए और अपने पास रख लीजिए। फिर उस कार्य के लिए आप जाएं जो अटक रहा था, आप देखेंगे कि आपके कार्य सिद्धि के रास्ते स्वतः ही आगे से आगे बनने लगे हैं और आप स्वयं में एक शक्ति, एक ऊर्जा का संचार भी महसूस करेंगे। इसमें कोई संदेह नहीं है। आप करके देखिए, बहुत बड़ा आपको लाभ होगा।
ऐसे ही यदि आप भगवान श्री राम जी की पूजा शुरू करते हैं, आज से नित्य पंचोपचार पूजा करें और एक बहुत ही विशिष्ट मंत्र की एक माला नित्य जाप करना शुरू कर दें, तो वैसे ही आपके कार्य कभी नहीं रुकेंगे। एक देवीय सपोर्ट सिस्टम आप हमेशा अपने साथ अनुभव करते रहेंगे। जो मंत्र आपको जाप करना है वो इस प्रकार है, ध्यान से समझिएगा। शूर शिरोमणि साहसी सुमति समीर कुमार, अगम सुगम सब काम करूं कर तल सिद्धि विचार। फिर से समझिए, शूर शिरोमणि साहसी सुमति समीर कुमार, अगम सुगम सब काम करूं कर तल सिद्धि विचार। इसे कीजिए और फिर जो भी काम करेंगे उसमें वैसे ही आपको एक देवीय सपोर्ट मिलता रहेगा। ऐसे दर्शकों, जब भी आपको बुरा स्वप्न आए तो देखें कि उसका समय क्या है। ब्रह्मवेला के स्वप्न बहुत जल्दी सत्य हो जाते हैं। ऐसे में कोई बुरा स्वप्न अगर आपने देखा है जिससे मन विचलित है तो उसके प्रभाव को टालने के कुछ उपाय और पूजन हुआ करते हैं जो अगर आप करें तो समस्याओं से बचा जा सकता है। जैसे कि जो भी बुरा स्वप्न आया उसे सुबह उठकर बता दे सबको और फिर उसे लाल पेन से कागज पर लिखकर भगवान शिव जी को अर्पित कर दें। ऐसा करेंगे दुस्वप्न का दोष समाप्त हो जाता है। ऐसे यदि बहुत बुरा स्वप्न देखकर आपका मन अस्थिर हो रहा है तो इस विशिष्ट मंत्र की एक माला का जाप आप कर लें, निश्चित रूप से जो भी समस्या आने वाली थी उससे आप बच जाएंगे। मंत्र इस प्रकार है, ध्यान से समझिएगा। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं दुर्गति नाशिन्ये महामायाय स्वाहा। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं दुर्गति नाशिन्ये महामायाय स्वाहा। इसी प्रकार से यदि अर्धरात्रि या ब्रह्म वेला में बुरे स्वप्न से आपकी आंख खुल जाए तो उसी वक्त इस मंत्र का 27 बार जाप करके दोनों हथेलियों पे फूंके और हथेलियों को चेहरे पे फिरा लें तो दुस्वप्न का दोष नहीं लगता। इस मंत्र को ध्यान से समझिए और इसे याद कर लीजिए। मंत्र इस प्रकार है, ओम वाराणस्या दक्षिण कोने कुकुट्टो नाम ब्राह्मणे तस्य स्मरण मात्रेण दुस्वप्नो शुभम भवेत। ओम वाराणस्या दक्षिण कोने कुकुट्टो नाम ब्राह्मणे तस्य स्मरण मात्रेण दुस्वप्नो शुभम भवेत। छोटा सा काम है, आप करेंगे आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो दर्शकों, ये थे आज वो विशिष्ट उपाय जो आपकी समस्याओं का अंत कर रहे हैं। अब बात करते हैं आपके सवालों की। आपके सवालों में आज हमारे पास जन्म पत्रिका आई है हमारे दर्शक रवि कुमार जी की। 22 अप्रैल उन्नीस सौ बानवे का जन्म है, दोपहर दो बज के चालीस मिनट, अलवर। प्रश्न किया, राजनीति में उन्नति कब होगी? देखिए रवि कुमार जी, आपकी सिंह लग्न धनु राशि की पत्रिका है। गुरु चंद्र की स्थिति, शनि शुक्र और सूर्य की अत्यंत प्रबल स्थिति, ये तो साफ दर्शा रही है कि आप राजनीति में बहुत अच्छी स्थिति में पहुंच जाएंगे। आपके राजनीति में उन्नति का प्रबल योग दिसंबर सन 2028 से आएगा, लेकिन आप राहु केतु शांति, चंद्र राहु ग्रहण दोष की शांति अवश्य करवाएं ताकि आपको आगे बदनामी या षड्यंत्र का सामना ना करना पड़े। आज की दूसरी जन्म पत्रिका हमारे पास आई है हमारी दर्शक ऋत्विका जी की। 28 अगस्त 2002 का इनका जन्म है, शाम सात बज के छियालीस मिनट, दिल्ली। प्रश्न किया, लव मैरिज का योग है क्या, बताइए। देखिए ऋत्विका जी, मीन लग्न मेष राशि की जन्म पत्रिका है आपकी।
लग्नेश पंचम में और सप्तम में शुक्र बुध का योग दर्शा रहा है कि एक असफल प्रेम संबंध होने के बाद दूसरा जो प्रेम संबंध होगा वो आपका सफल होकर विवाह में परिवर्तित होगा। आप मंगल और चंद्रमा के जाप करवा लीजिए ताकि आपको समस्या नहीं आए। अपने जीवन को व्यवस्थित करने के लिए नित्य गणेश द्वादश नाम स्तोत्र के तीन पाठ बहुत ही अच्छे रहेंगे आपके लिए। तो दर्शकों, ये था aaj ka panchang, आज के विशिष्ट उपाय और ज्ञान चर्चा। मैं पंडित चंद्रशेखर शर्मा ये आशा करता हूँ बताए हुए उपायों को सही विधि, सटीक समय, अटूट श्रद्धा के साथ करके आप पूरा पूरा लाभ उठाएंगे और जो ज्ञान चर्चा, जो सत्संग हमने किया, इसे अपने जीवन में उतारेंगे। धीरे धीरे आपका जीवन शिव में, सत्य में, आनंद में होता जाएगा। मैं महादेव से प्रार्थना करता हूं कि जब आप हमारे बताए हुए उपाय करें तो आपके कष्टों का निवारण अवश्य हो और मनोकामना पूर्ति निश्चित रूप से हो। कार्यक्रम में बने रहने के लिए बहुत बहुत साधुवाद। भगवती आप सबका कल्याण करे। जय आदिशक्ति।